दर्शकों, मैं आपको आज दिनांक 18 अप्रैल 2024 वार गुरुवार चैत्र शुक्ल पक्ष तिथि दसवीं तिथि ऋतु बसंत ऋतु विक्रम संवत 2081 का राशिफल बताने जा रहा हूँ। आज नक्षत्र आश्लेषा, आज चंद्रमा कर्क राशि में और सूर्य meshrashi में रहेगा तथा राहु काल का समय दोपहर एक बजकर अट्ठावन मिनट से दोपहर तीन बजकर पैंतीस मिनट तक रहेगा, जो कि कोई भी शुभ कार्य करने के लिए अच्छा नहीं मानते हैं। राहु काल के समय कोई भी शुभ कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। अभिजित मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर सैंतालीस मिनट तक है, जो कि किसी भी नए कार्य को प्रारंभ करने के लिए अति उत्तम व शुभ माना जाता है। दर्शकों, मैं आपको राशिफल के अंत में बताने वाला हूं कि गुरुवार के दिन घर से यात्रा के लिए निकलें तो क्या खाकर निकलें, जिससे कि आपकी यात्रा सफल रहे और आपका दिन शुभ हो। आज गुरुवार के दिन कौन सी दिशा में यात्रा करें और कौन सी दिशा में यात्रा करने से बचें। गुरुवार के दिन कौन से देवी देवता व भगवान को पूजने की अधिक मान्यता है। गुरुवार के दिन कौन सी वस्तु दान करें तथा पूजा करते समय कौन से रंग के वस्त्र पहने एवं अपने कार्य की सिद्धि के लिए कौन से मंत्र का जाप करें। यह सब जानने के लिए आप हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहें। अगर आपने अभी तक हमारे इस YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। दर्शकों, मैं आपसे एक निवेदन करता हूं कि राशिफल सुनने के बाद हमारा मनोबल बढ़ाने के लिए एक पॉजिटिव सकारात्मक कमेंट जरूर करें, जिससे कि हमारे शरीर के अंदर काम करने की और एक नरंग नई तरंगति उत्पन्न हो। दर्शकों, अब बात करते हैं हम राशिफल के बारे में। meshrashi, जिनके नाम का पहला अक्षर आ, ला, ई से शुरू होता है, पॉजिटिव क्या रहेगा? परिवारजनों की खुशहाली के लिए कुछ खर्च करना बेहतर रहेगा। युवा वर्ग अपनी पहली इनकम मिलने से बहुत प्रसन्न होंगे। बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद वह स्नेह घर के वातावरण को सुखमय बनाकर रखेगा। निवेश करने जैसी गतिविधियों में भी व्यस्तता बनी रहेगी। दर्शकों, meshrashi के लिए नकारात्मक क्या रहेगा? नेगेटिव। अपना मनोबल बढ़ाए बनाए रखने के लिए नकारात्मक परिस्थितियों को बहुत ही सहज और शांतिपूर्ण तरीके से सुलझाने का प्रयास करें। युवा वर्ग मौज मस्ती में समय व्यतीत करने की वजह से अभी कार्य प्रणाली और अधिक बेहतर करने में समय लगाएं। व्यवसाय में क्या रहेगा meshrashi वालों के लिए?
बिजनेस में चुनौतियां और परेशानियां रहेंगी, लेकिन सूझबूझ और अच्छे फैसलों से काफ़ी हद तक समस्या सुलझा लेंगे। कर्मचारियों के सलाह पर भी जरूर ध्यान दें, आपको उचित समाधान मिल सकता है। प्रेम संबंधों में पारिवारिक लोगों के साथ समय व्यतीत करना सुकून भरा तथा तनाव मुक्त रहे रखेगा। युवाओं का प्रेम संबंधों के प्रति भावनात्मक लगाव बढ़ेगा। स्वास्थ्य में स्वास्थ्य मेहनत की वजह से तनाव व कमजोरी महसूस हो सकती है। सर्वाइकल तथा नसों में खिंचाव जैसी समस्या भी परेशानी करेगी। आपका भाग्यशाली रंग बादामी और भाग्यशाली अंक तीन है। अब आगे बात करते हैं वृष राशि के बारे में, जिनके नाम का पहला अक्षर बा, वा, उ, ए से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा? दिन की शुरुआत बहुत ही सुखद होगी, उत्साह और ऊर्जा का संचार होगा। खास तौर पर महिलाओं के लिए दिन बहुत ही अनुकूल व्यतीत होगा। पिछले काफ़ी समय से चल रही कोई भी चिंता दूर होगी, परंतु दूसरों पर ज़्यादा ध्यान देने के बजाय अपने कार्यों को व्यवस्थित करें। नेगेटिव क्या रहेगा? नकारात्मक, किसी बाहरी व्यक्ति की वजह से आपकी मुश्किलें बढ़ सकती हैं, जिसकी वजह से मन मस्तिष्क में कुछ तनाव रहेगा। व्यर्थ की उलझन में पड़कर अपना समय बर्बाद ना करें। राजनीतिक और सामाजिक गतिविधियों से दूरी बनाकर रखें। व्यवसाय में कामकाज को लेकर किए गए प्रयासों में सफलता मिलेगी, लेकिन पब्लिक डीलिंग करते वक्त क्लाइंट के साथ विवाद में नुकसान हो सकता है। आय और व्यय में समानता रहेगी। सरकारी सेवारत लोगों को मन मुताबिक अथॉरिटी मिलेगी। प्रेम संबंधों में आपको जीवन साथी तथा परिजनों का पूर्ण सहयोग मिलेगा। प्रेम संबंधों में भावनात्मक दूरियां आ सकती हैं। स्वास्थ्य में स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही न बरतें तथा अपना रेगुलर मेडिकल चेकअप कराएं और अच्छे डॉक्टर से सलाह लें। आपका भाग्यशाली रंग गुलाबी है और भाग्यशाली अंक एक है। अब आगे बात करते हैं mithunrashi के बारे में, जिनके नाम का पहला अक्षर का, छा, घा, हा से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा? दिन की शुरुआत अच्छी होगी, इसलिए अपनी महत्वपूर्ण योजनाओं पर ध्यान दें और उन पर तुरंत काम शुरू कर दें। लक्ष्य प्राप्ति में भाइयों का भी बखूबी सहयोग प्राप्त होगा। ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में विद्यार्थियों की रुचि बनेगी तथा पढ़ाई में भी मन लगेगा। नकारात्मक क्या रहेगा? दूसरों के मामले में हस्तक्षेप न करें तथा गुस्से और आवेश जैसी स्थिति से भी दूर रहें, क्योंकि किसी भी प्रकार की वाद विवाद व लड़ाई झगड़े होने के आसार बन रहे हैं। अत्यधिक क्रोध व कटु वाणी पर भी नियंत्रण रखना आवश्यक है। व्यवसाय में आज व्यवसायिक गतिविधियों में कुछ रुकावटें आने से चिंता रहेगी, परंतु अपना मनोबल बनाए रखें। अपनी महत्वपूर्ण योजनाओं पर ध्यान देना, उस पर काम शुरू करना आपको अपने लक्ष्य के निकट ले जाएगा। आप इसमें किसी सहयोगी की मदद से आप अपना टारगेट पूरा कर सक, सकते हैं। दाम्पत्य जीवन सुखद रहेगा, परंतु युवा वर्ग प्रेम प्रसंगों में पढ़कर अपने अध्ययन व करियर के साथ कोई समझौता न करें। स्वास्थ्य में गले में किसी प्रकार का इन्फेक्शन व खांसी जुकाम रह सकता है। लापरवाही बिल्कुल ना बरतें। आपका भाग्यशाली रंग केसरिया और भाग्यशाली अंक नौ है। अब आगे बात करते हैं कर्क राशि के बारे में, जिनके नाम का पहला अक्षर डा हे से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा? अनुभवी लोगों के मार्गदर्शन को आत्मसात करना आपको सफलता देगा तथा अपने विचारों को भी प्राथमिकता दें। चुनौतियों से घबराने की बजाय डटकर सामना करें, आपको निश्चित ही सफलता मिलेगी। परिवार के साथ किसी धार्मिक गतिविधि में भी सुकून भरा समय व्यतीत होगा। नकारात्मक क्या रहेगा? नेगेटिव। अकारण ही किसी छोटी सी बात पर घर में वाद विवाद जैसी स्थिति उत्पन्न हो सकती है। शांतिपूर्ण तरीके से समस्या को सुलझाने का प्रयास करें। बच्चों पर ज़्यादा अनुशासन लगाना उचित नहीं है, इससे उनकी कार्य क्षमता प्रभावित हो सकती है। व्यवसाय में, बिजनेस में नए काम की शुरुआत के लिए बहुत अच्छा समय है, कोशिश करते रहें। कोई महत्वपूर्ण काम भी आज बिना रुकावट पूरा हो जाएगा, परंतु अपने कार्य की रफ्तार बढ़ाने की भी ज़रूरत है। नौकरी में मनोरोग गुण कार्यभार मिलेगा। प्रेम संबंधों में किसी पुराने मित्र से अचानक ही मुलाकात होने से मन प्रफुल्लित रहेगा। विवाहित जीवन तथा प्रेम संबंध दोनों में ही अनुकूलता रहेगी। स्वास्थ्य में गुस्सा और तनाव जैसे नकारात्मक स्थितियों में अपना बचाव रखें। कुछ समय आत्म मनन में व्यतीत करें। भाग्यशाली रंग गुलाबी और भाग्यशाली अंक पाँच है। अब आगे बात करते हैं सिंह राशि के बारे में, जिनके नाम का पहला अक्षर टा मा हा से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा सिंह राशि वालों के लिए आज? अपने किसी विशेष लक्ष्य के प्रति चल रहे प्रयासों की सफलता मिलने वाली है। सुख सुविधा संबंधी सम, सामान की खरीदारी में भी समय व्यतीत होगा। आपका सहज स्वभाव समाज में आपकी लोकप्रियता को बढ़ाएगा और आप सशक्त और ऊर्जावान महसूस करेंगे। नेगेटिव क्या रहेगा? नज़दीकी मित्रों तथा भाइयों के साथ संबंध मधुर बनाकर रखें, क्योंकि ज़्यादा कटुता आने की आशंका लग रही है। साथ ही आर्थिक गतिविधियों पर भी ध्यान केंद्रित करना आवश्यक है। व्यर्थ की आवाजाही से परहेज करें, क्योंकि इसमें समय नष्ट होने के अलावा और कुछ हासिल नहीं होगा।
व्यवसाय में फाइनेंस संबंधी कार्यों को स्थगित रखें। सहयोगियों तथा कर्मचारियों पर भरोसा न करके सभी गतिविधियों पर पैनी नज़र रखें। निर्णय भी स्वयं ही लें। किसी अनुभवी व्यक्ति का मार्गदर्शन व सलाह के लिए उपयोगी साबित होगी। प्रेम संबंधों में पति पत्नी के बीच कुछ मनमुटाव जैसी स्थिति बनेगी। माहौल खुशनुमा बनाने के लिए कुछ मनोरंजन व उपहार देने संबंधी कार्यक्रम बनाएं। स्वास्थ्य में एसटीडी या किसी इन्फेक्शन की वजह से पेट में दर्द की समस्या बढ़ सकती है। तरल पदार्थों का अधिक से अधिक सेवन करें। आपका भाग्यशाली रंग लाल है और भाग्यशाली अंक नौ है। अब आगे बात करते हैं कन्या राशि के बारे में। कन्या राशि जिनके नाम का पहला अक्षर पा, ठा, ता तीन पड़ा टा से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा कन्या राशि वालों के लिए आज? कोई भी काम प्लानिंग से करना तथा सकारात्मक सोच रखना आपकी कार्य क्षमता को और अधिक बेहतर बनाएगा। दोपहर बाद ग्रह स्थिति कुछ अनुकूल रहेगी तथा कार्यों में गति आएगी। किसी नज़दीकी संबंधी के यहाँ जाने का भी निमंत्रण मिलेगा। नेगेटिव क्या रहेगा? भावनाओं में बहकर किसी के साथ भी जल्दबाजी में कोई प्रॉमिस ना करें, वरना लोग आपके इस स्वभाव का नाजायज फायदा उठा सकते हैं। बच्चों को उनके मन मुताबिक कार्यों में कुछ समय अवश्य व्यतीत करने दें, इससे उनका बौद्धिक विकास बेहतरीन तरीके से होगा। व्यवसाय में व्यवसायिक कार्य प्रणाली में सुधार आएगा। पब्लिक डीलिंग, ग्लैमर, कंप्यूटर अभी से जुड़े क्षेत्रों में बेहतरीन स्थिति बनी रहेगी। बीमा एजेंट अपना टारगेट पूरा करने में सक्षम रहेंगे। ऑफिशियल गतिविधियां आपके मन मुताबिक तरीके से व्यवस्थित हो जाएंगी। प्रेम संबंधों में घर का माहौल सुखद और सौहार्दपूर्ण बना रहेगा। प्रेम प्रसंगों में एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान करना जरूरी है। स्वास्थ्य में बदलते मौसम की वजह से त्वचा संबंधी कोई एलर्जी परेशानी कर सकती है। ज़्यादा पॉल्यूशन और भीड़ भाड़ वाले स्थान पर जाने से परहेज रखें। आपका भाग्यशाली रंग लाल है और भाग्यशाली अंक छः है। अब आगे बात करते हैं तुला राशि के बारे में, जिनके नाम का पहला अक्षर रा ता से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा? पॉजिटिव समय कुछ मिले जुले परिणाम बना रहेगा। किसी पारिवारिक समस्या के समाधान में आपका विशेष योगदान रहेगा। समाज व रिश्तेदारों में आपके प्रभावशाली व्यक्तित्व पर सरल स्वभाव की वजह से मान प्रतिष्ठा बनी रहेगी, परंतु उसे बेहतरीन बनाना आपका काम है। नेगेटिव क्या रहेगा? तुला राशि वालों के लिए आज जमीन जायदाद से संबंधित कागजी कार्रवाई को बहुत अधिक ध्यान से करें। कोई धोखा होने की आशंका है। बेहतर होगा कि किसी अनुभवी व्यक्ति से सलाह मशवरा कर लें। पारिवारिक मामलों में ज़्यादा हस्तक्षेप ना करें। व्यवसाय में व्यवसाय के विस्तार संबंधी कुछ योजना बनी है तो आज उस कार्य को गंभीरता से अंजाम दें, इसके बेहतरीन रिजल्ट प्राप्त होंगे। नौकरी में भी कई संभावनाएं मिलने की उम्मीदें हैं। उच्च अधिकारियों का सहयोग भी मिलेगा। प्रेम संबंधों में विपरीत लिंगी मित्रों से मर्यादित दूरी बनाकर रखें, इसका नकारात्मक प्रभाव आपके परिवार जीवन पर पड़ेगा। प्रेम, प्रेमी और प्रेम का एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान करें। स्वास्थ्य में क्या रहेगा? किसी चिंता की वजह से नींद न आने जैसी शिकायत रहेगी। ध्यान और मेडिटेशन अवश्य करें। आपका भाग्यशाली रंग हरा और भाग्यशाली अंक तीन है। अब आगे बात करते हैं वृश्चिक राशि के बारे में, जिनके नाम का पहला अक्षर ना या से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा? खुद को भावनात्मक रूप से काफ़ी मजबूत रखें, इससे आप अपनी गतिविधियों को बेहतर तरीके से अंजाम दे पाएंगे। विद्यार्थियों तथा युवा वर्ग अपना मनोबल और आत्मविश्वास बनाए रखें। किसी प्रतिस्पर्धा संबंधी क्षेत्र में सफलता मिलने की पूरी संभावना है। नेगेटिव क्या रहेगा? नकारात्मक स्वभाव में सहजता और नरमी बनाए रखें। कभी अपनी अहमियत दूसरों के समक्ष जाहिर करने के चक्कर में कुछ गलत एक्टिविटी भी हो सकती है। कोई भी महत्वपूर्ण बातचीत करते समय अपशब्दों का प्रयोग ना करें, इससे आपकी मानहानि संभव है। व्यवसाय में बिजनेस के कामों में रुकावट आ सकती है। किसी अनुभवी या राजनीतिक व्यक्ति के सहयोग लेना आपका फायदेमंद साबित होगा। आप इसके कार्य में भी दिक्कत आने पर किसी सहयोगी की सलाह आपके लिए सहायक रहेगी। प्रेम संबंधों में घर में सुख शांति पूर्ण माहौल रहेगा तथा आपसी सामंजस्य भी बेहतर होगा, लेकिन प्रेम संबंधों में अलगाव होने जैसी स्थिति बन रही है। ज़्यादातर कार्यभार और तनाव की वजह से सर्वाइकल और बदन दर्द की समस्या बढ़ सकती है। व्यायाम करें, साथ ही उचित आराम भी लें। आपका भाग्यशाली रंग हरा और भाग्यशाली अंक आठ है। अब आगे बात करते हैं धनराशि के बारे में, जिनके नाम का पहला अक्षर ये, धा, फा, बा, भा से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा? कोई मनचाहा कार्य बन जाने से आप मानसिक रूप से बहुत ही सुकून महसूस करेंगे। वाहन अथवा भूमि की खरीदारी भी संभव है। बच्चों को अपने माता-पिता से पूरा सहयोग और सम-, संबल मिलेगा। रिश्तों को मजबूत करने में आपका विशेष योगदान रहेगा। नेगेटिव क्या रहेगा? कुछ विपरीत परिस्थितियां भी बनेंगी। किसी खास मित्र का रूखा व्यवहार आपको व्यवस्थित करेगा, परंतु गुस्से की बजाय शांति से हल निकालें। व्यक्तिगत लाभ के कार्यों में थोड़ा स्वार्थीपन भी लाना जरूरी है।
व्यवसाय में व्यावसायिक गतिविधियां सुचारू रूप से चलती रहेंगी। स्टाफ तथा कर्मचारियों पर आपका दबदबा बना रहेगा। नौकरी में किसी प्रकार की समस्या आ सकती है। इस समय उच्च अधिकारियों की मदद आपके लिए बेहतर साबित होगी। प्रेम संबंधों में पारिवारिक वातावरण सुखद और खुशनुमा रहेगा। प्रेम संबंधों में भी भावनात्मक नज़दीकियां बढ़ेंगी। स्वास्थ्य में बदलते मौसम का प्रभाव स्वास्थ्य पर असर डाल सकता है। परवाह ना करें, लेकिन पॉल्यूशन और भीड़ भाड़ वाले स्थान पर जाने से परहेज रखें। आपका भाग्यशाली रंग गहरा पीला है और भाग्यशाली अंक छः है। अब आगे बात करते हैं मकर राशि के बारे में, जिनके नाम का पहला अक्षर भो, जा, खा, गा से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा? घर में मेहमानों के आगमन से उत्सव भरा माहौल रहेगा। इस समय आपका आत्मविश्वास आपके लिए नई उपलब्धियां निर्माण कर रहा है। प्रतिष्ठित लोगों से संपर्क और मजबूत करें, जो कि भविष्य में आपके लिए फायदेमंद साबित होंगे। विपरीत परिस्थितियों में घबराने के बजाय उसका समाधान खोजने की कोशिश करें। हालांकि आप अपने मनोबल द्वारा ठीक करने में सक्षम रहेंगे। भूमि संबंधी कोई कागजात या किसी मतभेद को लेकर नोकझोंक संभव है। धैर्य और संयम रखें। आप व्यवसाय में किसी के साथ पार्टनरशिप संबंधी योजना बन सकती है। व्यापार में गतिविधियां सुचारू रूप से चलती रहेंगी। आर्थिक आर्थिक स्थिति आपकी अच्छी रहेगी, कोई रुकावट नहीं है काम में। पारिवारिक संबंधों में पारिवारिक पारिवारिक वातावरण खुशनुमा रहेगा। प्रेम संबंधों का भी विवाह हेतु पारिवारिक सहमति मिलने से और अधिक प्रगाढ़ता आएगी। स्वास्थ्य में स्वास्थ्य ठीक रहेगा, सिर्फ ज़्यादा काम की वजह से पैरों में दर्द और थकान जैसी स्थिति उत्पन्न हो सकती है। आपका भाग्यशाली रंग लाल है और भाग्यशाली अंक पाँच है। अब आगे बात करते हैं कुंभ राशि के बारे में, जिनके नाम का पहला अक्षर गु, सा सा सा, दा से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा कुंभ राशि वालों के लिए आज? आज दिन की शुरुआत किसी सुखद घटना से होगी। किसी मित्र अथवा सहयोगी द्वारा फोन के माध्यम से कोई महत्वपूर्ण सूचना मिलेगी, जिससे आप प्रफुल्लित और तनाव मुक्त महसूस करेंगे। पारिवारिक जिम्मेदारियों को निभाने में आपका विशेष योगदान रहेगा। नेगेटिव किसी समस्या की वजह से आपके स्वभाव में चिड़चपा चिड़चिड़ापन आ सकता है, जिसका असर घर की व्यवस्था पर भी पड़ेगा। ससुराल पक्ष के साथ संबंधों में मधुरता बनाकर रखने में आपके विशेष प्रयास जरूरी हैं। मौज मस्ती में समय नष्ट ना करें। व्यवसाय में अधिक सावधानी रखने की ज़रूरत है। प्रॉपर्टी संबंधी गतिविधियों में विशेष रूप से सावधान रहें और डॉक्यूमेंट वगैरह की अच्छी तरह जांच पड़ताल कर लें। युवाओं को अपने करियर संबंधी कोई उपलब्धि हाथ में आने से सुकून मिलेगा। प्रेम संबंधों में जीवन साथी तथा परिवारजनों का सहयोग बना रहेगा और आपसी सामंजस्य द्वारा घर की व्यवस्था उचित बनी रहेगी। प्रेम संबंध भी सुखद रहेंगे। स्वास्थ्य किसी वजह से तनाव और चिंता जैसी स्थिति बन सकती है, सचेत रहें वरना सेहत पर भी असर पड़ेगा। आपका भाग्यशाली रंग गुलाबी और भाग्यशाली अंक दो है। अब आगे बात करते हैं मीन राशि के बारे में, जिनके नाम का पहला अक्षर दी, चा, झा, झा, झाझंडा, था, था से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा मीन राशि वालों के लिए आज? कुछ समय अपनी रुचिपूर्ण कार्यों के लिए भी जरूर निकालें, इससे मानसिक ऊर्जा बनी रहेगी। रिश्तेदारों तथा मित्रों के साथ फोन अथवा इंटरनेट के माध्यम से मेल मिलाप सुकून देगा। विद्यार्थी तथा युवा वर्ग को अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए करने के लिए सुविधा होगी और नकारात्मक नकारात्मक विचारों को अपने ऊपर हावी न होने दें। अनुभवी लोगों के संपर्क में कुछ समय व्यतीत करें अथवा एकांत में बैठकर आत्मचिंतन करें। कोई कोर्ट संबंधी मामला उलझ सकता है, हालांकि किसी सरकारी व्यक्ति की मदद से हल भी हो जाएगा। व्यवसाय कामकाज को लेकर की गई कोई नज़दीकी यात्रा आपके उत्तम भविष्य का द्वार खोल देगी। किसी दिक, किसी दिक्कत में आप फंस सकते हैं, परंतु आप समझदारी से समस्याओं का हल भी पालेंगे। नौकरी पेशा लोग अपने कार्यों के प्रति किसी भी प्रकार की लापरवाही न बरतें। प्रेम संबंधों में पति पत्नी आपसी सामंजस्य से घर की व्यवस्था मधुर बनाकर रखेंगे। प्रेम संबंधों में भी नज़दीकियां आएंगी। स्वास्थ्य में स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, परंतु घर के किसी वरिष्ठ व्यक्ति के स्वास्थ्य को लेकर चिंता रह सकती है। आपका भाग्यशाली रंग पीला और भाग्यशाली अंक सात है। गुरुवार के उपाय कुछ इस प्रकार हैं। गुरुवार को क्या खाकर बाहर निकलना चाहिए? गुरुवार के दिन इस दिन घर से बाहर अगर व्यक्ति निकलता है तो उसे पीली सरसों के दाने मुंह में लेकर निकलना चाहिए। व्यक्ति को दही खाकर निकलना चाहिए। वैदिक शास्त्र में बताया गया है कि गुरुवार को दक्षिण दिशा में यात्रा नहीं करना चाहिए। इस दिन दक्षिण दिशा का शूल माना जाता है, इसीलिए इस दिन दक्षिण दिशा में जाने से बचें। बृहस्पति दोष क्या है, कैसे जाने कुंडली में खराब है बृहस्पति? अगर व्यक्ति की पढ़ा व्यक्ति का पढ़ाई में मन नहीं लगता है या शिक्षा क्षेत्र में अड़चन आती है तो यह कुंडली में खराब गुरु का संकेत है। गुरु का भय भाग्य का कारक भी माना जाता है। ऐसे में धन की हानि, जरूरी कामों में रुकावटें आना, विवाह में अड़चन, कार्य सफल न होने का संकेत भी गुरु दोष को दर्शाता है।
पंचांग के अनुसार गुरुवार या बृहस्पतिवार का दिन श्री हरि भगवान विष्णु और बृहस्पति देव को समर्पित होता है। इस दिन भगवान विष्णु की पूजा और व्रत करना शुभ माना जाता है। गुरुवार के दिन भगवान विष्णु की पूजा करने से माँ लक्ष्मी का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है। भगवान बृहस्पति की पूजा कैसे करें? पीले फूलों का प्रयोग शास्त्रों के अनुसार बृहस्पति देव को पीले फूल बहुत प्रिय हैं। गुरुवार के दिन भगवान को अक्षत और तिलक लगाने के बाद पीली, पीले फूल चढ़ाने चाहिए। केले के पेड़ की पूजा करें। गुरुवार के दिन केले के पेड़ की पूजा करने से भी बृहस्पति देव प्रसन्न होते हैं। भगवान विष्णु के भोग में क्या लगाएं? धा-, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार गुरुवार के दिन भगवान श्री हरि को पंचामृत भोग अवश्य लगाना चाहिए। माना जाता है कि भोग में पंचामृत को शामिल करने से साधक को सौभाग्य की प्राप्ति होती है। तो आइए जानते हैं कि गुरुवार के दिन क्या खाना सही रहता है। व्रत में आप दूध, दही, पनीर, मक्खन खा सकते हैं, इससे आपको एनर्जी मिलेगी। अरारोट का आटा, कुट्टू का आटा, राजगिरा आटा, सिंगाड़े के आटा, साबूदाना और समा चावल खा सकते हैं। ये सभी फलार में आते हैं। व्रत में आप सभी फल खा सकते हैं। विष्णु जी का प्रिय मंत्र क्या है? भगवान विष्णु के मंत्र ओम श्री विष्णवे च विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णु प्रचोदयात्। ये बृहस्पतिवार का मंत्र है, विष्णु भगवान का मंत्र है। गुरुवार के व्रत में शाम को क्या खाना चाहिए? बृहस्पतिवार के व्रत में शाम को जो है का साबुत मसाले, गुड़, सेंधा नमक, जीरा, लाल मिर्च, अमचूर जैसी चीज़ों का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो ये रहे बृहस्पतिवार के, गुरुवार के कुछ उपाय। अब मैं विदा लेता हूं। और दर्शकों, अगर आपने अभी तक हमारे इस YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की ज्ञानवर्धक वीडियो प्राप्त करने के लिए हमारे इस YouTube channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें। राधे राधे, जय श्री राधे।